चलिए स्टार्ट करते हैं आज का जो सेशन है। हमने अभी तक 75 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं। ये NET का आपका अक्टूबर 2022 का पेपर है। अभी हम बाकी के क्वेश्चन आज सॉल्व कर लेते हैं। तो क्वेश्चन ये है कि which among the following statements are true about the minimum wages act 1948। Minimum wages act जो है 1948, उसमें जो ये कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं इसमें से कौन से ट्रू हैं, कौन से सत्य हैं। ठीक है, तो इसमें आपका इंक्लूड वैल्यू हाउस अकोमोडेशन ये नहीं होता है। Minimum wages shall be revised once in a five years ये है, और include provisions for fixing minimum rate for over time work by employees ये भी इसमें शामिल है। मतलब आपका न्यूनतम मजदूरी पाँच वर्षों में एक बार संशोधित की जाएगी, और दूसरी इसमें कर्मचारियों द्वारा समयोपरि कार्य के लिए न्यूनतम दर निर्धारित करने के प्रावधान शामिल है। तो B and C, B and C आपका ऑप्शन नंबर सी में मिल रहा है, तो ये होगा आपका राइट आंसर। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब यहाँ पे आपको स्टेटमेंट्स बताना है कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट है social work has not been able to establish in identity in India. ठीक है, ये बात सही है, अभी भी social work जो है वो स्टेटस जो स्टैब्लिश हो जाना चाहिए था अभी तक इंडिया में नहीं है, तो ये ट्रू है आपका। फिर social professionals have failed to respond to the crisis created due to COVID nineteen, ये गलत है। इस टाइम पे जो सोशल प्रोफेशनल्स थे वो आगे बढ़कर आए और जो ऑर्गेनाइजेशंस थी वो आगे बढ़ के आई और उन्होंने बहुत आ, मतलब देखा जाए तो मैक्सिमम तरीके से जो चीज़ें थी उसको कोशिश की और उसमें वो सफल भी रहे। तो ये दूसरा जो स्टेटमेंट है ये फॉल्स है। तो आपका statement one is correct but statement two is incorrect, ये ऑप्शन आपका हो जाएगा। ठीक है, फिर है आपका क्वेश्चन नंबर 78, इसमें आपको मैच लिस्ट कराना है, कॉन्सेप्ट दिया गया है और इसके एक्सपोनेंट्स दिए गए हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं क्या होता है ये। तो सबसे पहले सोशल डिस्टेंस, सोशल डिस्टेंस किसने दिया था, ये प्रोपोनेंट इसके कौन थे? ठीक है, तो बुगाडस, ये फेमस है, बुगाडस ने दिया था सोशल डिस्टेंस का कॉन्सेप्ट। फिर आपका है सोशल क्लोजर, ये जो सोशल क्लोजर है यानी कि सामाजिक समापन, ये दिया था मैक्स वेबर ने। ठीक है, फिर आपका आता है सोशल डार, डार्विनिज्म, ठीक है, सामाजिक डार्विनवाद, ये दिया था आपके जो हर्बर्ट स्पेंसर थे। ठीक है, इन्होंने दिया था। ये डार्विनिज्म लिखा होगा तो आप डार्विन बस समझिएगा, ये इनके द्वारा, हर्बर्ट स्पेंसर के द्वारा दिया गया था, जो फेमस हुआ था कॉन्सेप्ट इन्होंने जब दिया था। फिर सोशल इवेल्युएशन सबको पता है, सोशल जो आपका इवेल्युएशन हुआ था सामाजिक विकास, वो एमाइल दरखीम ने दिया था। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, ठीक है। Next question, the following are the objective which the preamble of the Indian Constitution secures to every citizen. इसमें जो भारतीय संविधान की प्रस्तावना है प्रत्येक के लिए सुरक्षित है, नगरवासी के लिए क्या सुरक्षित है, मतलब जो सिटीजन्स होते हैं, नगरवासी नहीं मतलब सिटीजन जो आ, किसी देश के निवासी हैं, ठीक है। तो इसमें से कौन से होंगे, ठीक है, 79 का, ठीक। तो इसमें आपका जस्टिस होता है, ये बात तो है, जस्टिस होता है, ठीक है। फिर आपका लिबर्टी होती है, ठीक है, फिर इक्वालिटी होती है। तो ये आपका option number option number A C and D, ठीक है, ये प्रिम्बल में आपका दिया गया है ऑब्जेक्टिव्स में, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। फिर यहाँ पे पूछा गया है कि what is the unique characteristic of social group work method. इसमें से जो यूनिक मतलब एक कह सकते हैं अलग विशेषता है, जो अनूठी विशेषता है, वो कौन सी है ग्रुप वर्क की, ठीक है। तो इसमें आपका creative use of program media, ये आपका यूनिक है, है ना, ये आपको हर जगह नहीं मिलता है, ये यूनिक है। वर्कर क्लाइंट क्लाइंट रिलेशनशिप ये आपको मिल जाएगा, work with natural primary groups, all groups members are equal, ये चीज़ें हमें हमारे सोशल केस वर्क में भी देखने को मिलता है ना, हर जगह पे मिलता है। लेकिन जो creative use of pro, program media है उसको कैसे करना है, ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है, प्रोग्राम मीडिया का रचनात्मक उपयोग, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पूछा गया है कि फोकस की शिफ्टिंग के अकॉर्डिंग जो social work इंटरवेंशन है उसे अरेंज करना है, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें क्या आएगा, सबसे पहले इसमें जो आएगा वो है इंडिविजुअल पैथोलॉजी, जिसे हम व्यक्तिगत विकृति विज्ञान कहेंगे। फिर आपका आएगा सोसाइटी एज बेनाइन, जिसमें सौम्य के रूप में समाज, ये आ जाएगा, ठीक है। फिर आपका जो थर्ड होगा उसमें आ जाएगा स्ट्रक्चरल कॉसेशन, ठीक है। इसका अर्थ हो जाएगा आपका संरचनात्मक कारण, ठीक है। और फिर है आपका एम्पावरमेंट एंड लिबरेशन, ठीक है, ये आपका फोर्थ पे आ जाएगा। अब ये ऑप्शन हम देखेंगे कहाँ पे है आपका पहला ए, तो ये दो ऑप्शन तो ऐसे ही आपके कट हो गए। फिर सेकंड पे हमारा है सोसाइटी एज बनाइन, तो ये कहाँ पे है आपका, ये आपका है ऑप्शन नंबर सी में, ठीक है। तो हमारा 81 का सी हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब यहाँ बताना है हमें कि who among the following expounded the notion of class consciousness, मतलब वर्ग चेतना की धारणा की व्याख्या किसने की थी? बहुत फेमस है वर्ग चेतना, किसने दिया था? जिसका जो सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है वो है आपके कार्ल मार्क्स, इन्होंने दिया था क्लास कॉन्शियसनेस, जिसमें उन्होंने बताया था कि जब जो जो लेबर जो लेबर क्लास होता है, जब उसे जब वहाँ पे लोग इकट्ठे होते हैं, सबके दिमाग में सेम चीज़ आती है, क्वेश्चंस उठते हैं कि हम हम क्यों इस सिचुएशन में हैं, और सेम चीज़ सब लोग फील करते हैं कि वो मतलब उस क्लास के लोग फील कर रहे होते हैं कि उनके साथ किस तरीके का व्यवहार हो रहा है, उन उनकी जो आर्थिक शक्ति है वो कम है और बाकी चीज़ें, ठीक है। इसको डिटेल में हमने बताया हुआ है हमारे पिछले वीडियोस में, आप वहाँ पे जाके इसको देख सकते हैं। फिर है आपका यहाँ पे आपको बताना है there are number of social defence issues but National Institute of Social Defence is looking after a few of these issues. मतलब कि सामाजिक सुरक्षा से रिलेटेड बहुत सारे मुद्दे होते हैं, लेकिन राष्ट्रीय जो राष्ट्रीय सामाजिक रक्षा संस्थान है इसमें कौन से मुद्दों पर काम करती है, ठीक है। इसमें 83 का आपको बताना है। तो देखिए ओल्ड एज केयर पे है, आप देखोगे ना इस पे काम होता है, ठीक है। फिर आपका आता है ट्रांसजेंडर वेलफेयर, ठीक है। और इसके बाद है आपका सब्सटेंस अब्यूज प्रिवेंशन और फिर बेगरी प्रिवेंशन, ठीक है। ये आपका चार जो है ये आएंगे। तो ये आपका ऑप्शन कहाँ दिख रहा है, A C D and E, option number C में, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 84। अब यहाँ आपको बताना है when a research inference based on a sample holds true for the universe it is called. अब इसे क्या है ये देखिए, बहुत आसान क्वेश्चन है ये कि मतलब कि जब किसी नमूने के आधार पर आप कोई शोध आ रहा है, ठीक है, और उसमें जब आप जो आपका पॉपुलेशन होता है यूनिवर्स, मतलब जहां से आपने सैंपल उठाया था, जो आपका टारगेट पॉपुलेशन था, आप उस पर जब उसे इन्फर करते हो उसके लिए कोई चीज है ना, कोई आप कुछ उस पर इन्फ्रेंस देते हो तो वो क्या होता है, वो आपका हो जाता है जनरलाइजेशन, सामान्यीकरण आप कर रहे हो, है ना। किसी एक सैंपल से आप, जैसे ये आपका पॉपुलेशन है, यूनिवर्स है, आपने यहाँ से सैंपल उठाया, ठीक है, अब इसका, इस पे आपने जो भी स्टडी की उसका जो भी रिजल्ट आया, आप क्या करोगे, आप इस पर ये जो पॉपुलेशन है उस पर इसको आप इससे रिलेटेड जो भी आपकी भविष्यवाणी होगी, इन्फ्रेंस आपका कुछ होगा, कुछ आपके जो भी आपके कॉन्सेप्ट्स होंगे, आप इस पे जनरलाइज कर दोगे, है ना, तो इसे जनरलाइजेशन बोलेंगे। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब यहाँ बताना है कि आपका social group work as a method of social work aims at the development of the following, ठीक है, सामाजिक कार्य की एक विधि के रूप में सामाजिक समूह कार्य का उद्देश्य निम्नलिखित के विकास के उद्देश्य से है। मतलब किसका विकास करना होता है यहाँ पे, तो देखिए इसमें आपका लीडरशिप क्वालिटीज विकास जो आपका है, नेतृत्व गुण का विकास होता है इसमें। फिर आपका आता है डेमोक्रेटिक वेज ऑफ फंक्शनिंग, इस पे जोर दिया जाता है क्योंकि भाई सबका पार्टिसिपेशन होना चाहिए, सबके आइडियाज डिस्कस होने चाहिए, है ना, और जो भी डिसाइड किया जाता है उद्देश्य उसे भी लोग डिस्कस करके तभी ये सब चीज़ें करते हैं। फिर आपका आता है कैपेबिलिटी ऑफ एडजस्टमेंट, कैसे लोगों के साथ एडजस्ट करना है ग्रुप वर्क में व्यक्ति सीखता है, तो वहां पे ये भी उसका डेवलपमेंट होता है। ठीक है, डिसिप्लिन फॉलोअर्स, फॉलोअर्स की बात नहीं होती यहाँ, कोई फॉलोअर नहीं होता है, ठीक है, यहाँ लीडर होता है लेकिन वो उन्हीं का पार्ट होता है, वो अपने आप को कोई अलग से वो नहीं होता कि लोग उसको फॉलो करें। ठीक है, तो ये आपका ऑप्शन कहाँ दिख रहा है, ए बी एंड सी, आपका ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, तो ये आपका राइट आंसर होगा। फिर आता है आपका which is not consider as social welfare model. ठीक है, यहाँ पे आपको बताना है कि इसमें से कौन सा है जो सामाजिक आ, कल्याण मॉडल नहीं है। ठीक है, तो इसमें आपका जो रेमेडियल है वो नहीं है, बाकी फैमिलियल, इंस्टीट्यूशनल और रेजिडुअल है। ठीक है, ये तीनों मॉडल है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 87। ठीक है, अब इसमें यहाँ right to clean air would fall under कौन सा जनरेशन है यहाँ पे बताना है आपका, ह्यूमन राइट्स का किस में आता है, स्वच्छ हवा का अधिकार। ठीक है, तो ये जो आपका ऑप्शन होगा ये आपके थर्ड जनरेशन में आता है। ठीक है, ये राइट आंसर है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। फिर यहाँ पे आपको बताना है what was the name of Gulbenkian report publish in 1968। ठीक है, गुलबेंकियन रिपोर्ट जो आई थी उसका नाम क्या था, तो ये जो है आपका community work and social change, ये राइट आंसर है, सामाजिक कार्य और सामाजिक परिवर्तन। ठीक है, फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
यहाँ पे पूछा गया which among the following is most serious fallacy relating to literature review. मतलब यहाँ पे कौन सा साहित्य समीक्षा से संबंधित सबसे गंभीर भ्रम है, लोगों को जो एक भ्रम होता है ना, भ्रांति होती है, ये उसके बारे में बात की गई है। तो यहाँ पे आपका जो, uh, saying that the study is new and there is no literature on it, ये सबसे बड़ा भ्रम है। अगर आप कहीं पे भी PhD करने जा रहे हो और आप इंटरव्यू दोगे ना और आप ऐसे बोलोगे कि मेरा मतलब कि जो ये जो स्टडी है इस पे कभी कोई स्टडी ही नहीं हुई है, कोई लिटरेचर ही नहीं है, ऐसा नहीं है। उससे संबंधित कुछ ना कुछ काम हुआ होगा। हो सकता है कि आपका काम उसमें लिटरेचर गैप का काम कर सकता है, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि आपकी स्टडी बिल्कुल न्यू है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारे रिसर्च हो चुके हैं इस पर। जो भी टॉपिक किया जाता है उस पर कुछ ना कुछ आपको लिटरेचर मिलते ही मिलते हैं, न्यूज़ आपको आर्टिकल्स मिल जाएंगे, गवर्नमेंट की पॉलिसी से रिलेटेड कुछ मिल जाएगा, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मिलेगा ही। तो ये सबसे बड़ी फैलसी होती है, ठीक है।
तो ये है हमारा लास्ट क्वेश्चन। यहाँ पे पूछा गया which of the following is not considered as value of social work profession. यहाँ पे एज अ वैल्यू पूछा गया है कि कौन सा कंसीडर्ड नॉट पूछा गया है ना, ध्यान में रखिएगा इसको। तो यहाँ पे जो social work प्रोफेशन की वैल्यूज में नहीं आता है वो है एम्पैथी, ये आपका स्किल में आ जाता है, ठीक है। और बाकी ये तीनों जो है आपके वो आ जाएंगे आपके क्या बोलते हैं वैल्यूज में, ठीक है। तो आज का हमने जो क्वेश्चन था उसको कवर कर लिया है। इसके अलावा जो कंप्रीहेंशन वाले क्वेश्चन होते हैं, रीडिंग कंप्रीहेंशन, वो आप खुद से सॉल्व करिएगा, ठीक है, अ, उस पर प्रैक्टिस करिए, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, तो इसको हमने अच्छे से डिस्क्राइब करने की कोशिश की है। और आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं, कमेंट्स करें। आप लोग वीडियोस देखते हो बट कमेंट नहीं करते हो तो हमें समझ नहीं आएगा कि क्या चीज़ें और हमें ऐड करनी चाहिए, क्योंकि जो मुझे पता होगा मैं वो डिटेल्स आपको शेयर कर सकती हूँ, लेकिन अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप यहाँ पे कमेंट के थ्रू हमसे पूछ सकते हैं। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए ताकि सबको बेनिफिट मिले, क्योंकि जून एग्ज़ाम में ज़्यादा टाइम नहीं है, तो जितना ज़्यादा हो सके आप अब रिवाइज़ करें और जो भी आपके पास क्वेश्चन पेपर है उसको सॉल्व करें। नहीं है तो हमारे चैनल पे क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर के हैं उसको सॉल्व कराया गया है, डिस्कशन किया गया है, उसको ज़रूर देखें और ख़ुद से पहले क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करें, फिर आंसर्स को देखें कैसे क्या है, ठीक है। तो इससे आपकी प्रिपरेशन अच्छी होगी, क्योंकि आपका एक माइंडसेट तैयार हो जाता है कि जो क्वेश्चन होता है उसको एग्जाम में कैसे देखें। तो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें and thank you for watching.